नमो बुद्धाय। भगवान बुद्ध की जय हो। सर्वप्रथम हमारे आचार्य गुरु जी के चरणों में मेरा शत शत प्रणाम हो। आज हम लोग भगवान बुद्ध जी का एक बहुत ही सुंदर धर्म देशना सीखने वाले हैं। आज का हमारा मातृका है क्रोध के बारे में। हम सभी लोगों के जीवन में क्रोध बढ़ा पड़ा है। सभी लोग क्रोध के कारण पीड़ित हैं। क्रोध के कारण सभी लोग अशांति ही अशांति है। क्रोध के कारण सब लोग बहुत दुख से जीवन बिताते हैं। आखिर क्या है कि ये क्रोध, हम सभी लोग जानते हैं, ये क्रोध जब हमारे मन में उत्पन्न होता है तो क्रोध के कारण एक दूसरों को मार देते हैं, एक दूसरे का हत्या कर देते हैं, दूसरों को समाप्त कर देते हैं। ये क्रोध इतना ही भयानक है। देखिए, एक सुंदर घटना बताते हैं, आखिर ये क्रोध क्या है। भगवान बुद्ध जी के समय में एक परिवार था, तो उसी परिवार के उसी परिवार वाले लोगों का शादी हुआ। तो एक पति थी और एक पत्नी था। तो कुछ समय के बाद क्या हुआ, वो पत्नी गर्भवती बनी। गर्भवती बनने के बाद कुछ दिन के बाद बच्चे का जन्म हुआ। जब बच्चे का जन्म हुआ तो घर का लोग बहुत खुशियाँ मनाए, बहुत खुशी से रह रहे थे। अचानक पता है एक दिन क्या हुआ, एक दिन अचानक से उसका बच्चा को किसी ने किसी ने उठा लिया, उठा करके उसी बच्चा को मार दिया, मार करके खा गया। मालूम था वो कौन थी? वो एक राक्षसनी थी। राक्षसनी, वो पत्नी देखती है कि अरे मेरा बेटा को एक राक्षसनी खा गई। वो बेचारी पत्नी बहुत दुख हुई, घर के लोग बहुत दुखी हो गए। कुछ समय बाद क्या बात हुआ मालूम है, उसके उस माँ के गर्भ में और एक बच्चा आया। दूसरी बार भी वो पत्नी बच्चे को जन्म दी। बच्चे को जन्म देने के बाद घर के लोग बहुत खुशी हो गए। सामान्य आप लोग तो जानते ही हैं कि अगर किसी घर में बच्चे का जन्म होता है तो घर के लोग बहुत खुशियाँ मनाते हैं ना। अगर जिस किसी घर में बच्चा नहीं है तो उस घर का लोग बहुत दुखी होता है, लेकिन जिस किसी घर में बच्चे का जन्म होता है सभी लोग खुशी हो जाते हैं। तो जब दूसरा बच्चे का जन्म हुआ तो उस घर के लोग भी बहुत खुशी हो गए, बहुत खुशी हो गए। पर एक दुर्भाग्य, कुछ दिन के बाद वो एक राक्षसनी पता नहीं कहाँ से आती है, पता नहीं कहाँ गायब हो जाती है। वो राक्षसनी आई, दूसरे बच्चे को भी लेके चले गई, मारकर खा गई। हम लोग को समझ में नहीं आता ये कैसे होता है, लेकिन ऐसा हुआ। उस घर का दुर्भाग्य, उस माँ का दुर्भाग्य, उस परिवार का दुर्भाग्य। दूसरी बार भी घर के सभी लोग बहुत दुखी हो गए, बहुत रोए। किसको सुनाएं, किसको अपना दुख बताएं, किसको बोलें कि कौन आता है और कौन बच्चे को खा जाता है।
अगली बार मालूम है क्या हुआ? वो माँ एक अलग तरकीब लगाई, उसी घर पर ना रह करके वो अपने मायके चली गई, किसी को नहीं बताई। मायके जा करके बच्चे को जन्म दी। अभी सब ठीक है, बच्चा थोड़ा बड़ा भी हुआ। तो वो राक्षसनी जो थी वो आ गई वापस घर पे। घर पर आकर के पूछती है कि अरे वो वो आदमी जो थी, वो वो स्त्री जो थी वो कहाँ है? घर के लोग बताए वो तो अपना मायके चली गई। वो राक्षसनी और गुस्सा हो गई, खोज खोज करके गई कहाँ? मायके। एक दिन मालूम है क्या हुआ? एक दिन वो माँ अपने पुत्र को एक पोखर के किनारे रख करके स्नान कर रही थी। स्नान करते समय मालूम है क्या हुआ? दूर से दिखाई दे रहा है उसी माँ को कि कोई आ रहा है दौड़ करके। माँ तुरंत समझ गई, अरे ये तो वही राक्षसनी आ रही है। तुरंत माँ उस तालाब से निकली, तालाब से निकल करके तुरंत बच्चे को गोद में ली। गोद में ले करके अभी माँ दौड़ रही है, दौड़ रही है, दौड़ रही है। राक्षसनी पीछा कर रही है, किस लिए मालूम है? उस बच्चे को खाने के लिए। अभी माँ तो बहुत दुखी से है ना, क्यों? उसी माँ का दो बच्चा मर गया, वो राक्षसनी खा गई। अब इस तीसरे बच्चे को भी खाने के लिए आ रही है। राक्षसनी तो शक्तिशाली है ना, वो जल्दी जल्दी दौड़ रही है। माँ दौड़ रही है, दौड़ रही है, बोल रही है बचाओ मुझे, कोई बचाओ, मेरे बच्चों को बचाओ, ये राक्षसनी मेरा दो बच्चे को खा गई, अब इस तीसरे बच्चे को खाने आ रही है, कोई तो बचाओ। जनता लोग, शहर वाले लोग आश्चर्य से देख रहे हैं, उन लोगों को पता नहीं क्या हो रहा है, उन लोगों को समझ में नहीं आ रहा है। उस बच्चे का भाग्य, उस माँ का भाग्य, पता है उस दिन क्या हुआ था? भगवान बुद्ध जी जेतवन आश्रम में उसी समय प्रवचन दे रहे थे। ये माँ दौड़ते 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 सीधा भगवान बुद्ध जी के पास गई। भगवान बुद्ध जी के पास जाकर अपने बच्चे को भगवान बुद्ध के चरणों में रख दी। रख करके बोलती है, हे भगवान मेरे बच्चे को बचाइए, हे भगवान मेरे बच्चे को बचाइए, ये राक्षसनी मेरा दो बच्चों को मारकर खा गई, अब इस तीसरे बच्चे को खाने आ रही है, भगवान मुझ पर दया करिए, मुझ पर दया करिए। ऐसे भगवान के सामने गिर करके गिड़गिड़ाने लगी। वो राक्षसनी आ गई क्रोध से, दौड़ दौड़ के, दौड़ दौड़ के, पर भगवान बुद्ध जी के महानुभाव बल से, महाप्रताप के कारण वो जेतवन आश्रम के द्वार पर ही रुक गई, उसको अंदर नहीं आ सकता भगवान बुद्ध जी का बल के कारण। भगवान बुद्ध जी उसको बुलाएं, आओ तुम भी आओ। भगवान बुद्ध जी है ना, उस समय उसको कुछ नहीं कर सकता। दोनों को बैठाएं भगवान बुद्ध जी, दोनों बैठ जाओ। अभी दोनों बैठ गया। भगवान बुद्ध जी बोले कि राक्षस ने, क्या तुमको मालूम है आखिर तुम क्यों इस बच्चे को खा रही है?
नहीं ना। आखिर मालूम है उससे क्या उससे पत्नी से पूछते हैं, आखिर मालूम है तुम्हारा बच्चा को ये क्यों खा रहा है? दोनों बोलता है नहीं। भगवान बुद्ध जी एक रहस्यमय एक भूतकाल की घटना को बताते हैं, आखिर क्यों एक दोनों में वैर हो गया, आखिर क्यों एक दोनों में क्रोध हो गया, आखिर क्यों ये राक्षस ने इसके बच्चे को खा रही है। भगवान बुद्ध जी बताएं, सुनो ध्यान से। तो ध्यान से सुनिए, यही है रहस्य, आखिर क्यों वो इसके बच्चे को खाती है। भगवान बुद्ध जी बताते हैं, बहुत पूर्व में एक परिवार था। तो उसी परिवार में एक लड़का था। वो लड़का एक लड़की से शादी करता। शादी करने के बाद मालूम है क्या हुआ? सभी लोग पसंद किया है, शादी होने के बाद एक बच्चा होना चाहिए ना, परंतु उसको पुत्र लाभ नहीं हुआ। और समय गया, पुत्र लाभ नहीं है। तो पत्नी ही बोलती है पति से कि अरे स्वामी, मेरे को पुत्र लाभ नहीं हो रहा, आप एक और शादी कर लीजिए ना, तो एक और पुत्र आ जाएगा, हम उसी दूसरे पत्नी को हम अपनी बहन के समान मानेंगे, कोई ईर्ष्या नहीं होगा, कोई जलन नहीं होगा। पति बोला अरे नहीं नहीं, हम लोगों को पुत्र नहीं चाहिए, तुम मेरे लिए काफ़ी हो। पर पत्नी बोलती है अरे नहीं नहीं, आप और एक शादी कर लीजिए ना, और एक शादी कर लीजिए, हम लोगों को पुत्र लाभ होगा, हम लोग खुशी से रहेंगे। पति अंत में, पत्नी बहुत बोल रही है तो पति क्या किया, और एक शादी कर लिया। और एक शादी करने के बाद कुछ समय गया, कुछ समय जाने के बाद उसी जो दूसरी पत्नी को गर्भ ठहरा। गर्भ ठहरने के बाद घर के सभी लोग खुशियां मनाने लगे, सभी लोग अत्यंत प्रसन्न हुए। क्यों? पुत्र लाभ के कारण ना। अभी सभी लोग क्या करने लगा, उस दूसरी पत्नी को खूब सम्मान, खूब आदर, खूब गौरव, सभी लोग उसको तोहफा देने लगे, गिफ्ट देने लगे, उसका गुणगान करने लगे। अरे इस बार तो हम लोगों को कम से कम बच्चे का लाभ होगा, पुत्र लाभ होगा। तो बहुत सम्मान सत्कार पाने के कारण इस जो पहली पत्नी थी ना, जो पहली पत्नी जो बोली कि एक शादी कर लीजिए, पहली पत्नी के मन में ईर्ष्या जागा। क्यों जागा ईर्ष्या? क्योंकि जो इसको सम्मान सत्कार मिलता था, अभी वो सारा सम्मान सत्कार दूसरी पत्नी को मिलने लगा, क्योंकि वो गर्भवती बन गई। धीरे धीरे ईर्ष्या जागा। आजकल भी ये होता है, आजकल ऐसा नहीं कि ये नहीं होता है। तो देखिए ये ईर्ष्या कितना खतरनाक है, ये क्रोध कितना खतरनाक है। पहली पत्नी ने मालूम है क्या किया? चुपके से बिना किसी को बताए दवा के जरिए उसके, उस खाने के जरिए उसके उसके खाने में जहर मिला दी।
किसी को मालूम नहीं था। दूसरी पत्नी खाना खाने के बाद एक दिन वो जहर के कारण उसका बच्चा जो था गर्भ में, मालूम है क्या हुआ, खून के साथ बह गया, बच्चा मर गया। अभी किसी को समझ में नहीं आया कि अरे अचानक बच्चा को क्या हो गया, कैसे मर गया। घर के लोग अत्यंत दुखी हुए, बहुत रोए, किसको बताएं अपना दुख। कुछ समय बाद दुख भी समाप्त हो गया। फिर मालूम है क्या हुआ, कुछ समय बाद और एक बच्चा घर में आया। और घर में बच्चा आने के बाद फिर से वो सबको बताई, अरे मेरे घर में दोबारा बच्चा आ गया। वो फिर से खुशियां मनाई, घर के लोग फिर से खुशी हो गए, अत्यंत प्रसन्न हुए। पर इसके मन में फिर से वैर जागा, फिर से क्रोध जागा, फिर से ईर्ष्या जागा इस दूसरी पत्नी के मन, पहली पत्नी के मन में। उसके मन में ईर्ष्या जागने के कारण वो पता है क्या करती है, फिर से चुपके से खाने के जरिए विष दे देती है। वो खाना खाती है। दुर्भाग्य देखिए, वैर कितना खतरनाक है, दूसरे के उन्नति को देखकर प्रसन्न नहीं हो सकता आजकल के लोग। वो भी वैसा ही हो गया। उसका बच्चा जो था घर में मर करके खून के साथ निकल गया। दूसरी बार तो अत्यंत दुखी हो गया, बहुत ज़्यादा दुखी हो गया सभी लोग, क्यों बच्चा मर गया। घर के लोग दुखी तो मनाए, दुखी नहीं मनाए, अत्यंत दुखी हुए, लेकिन दूसरी बार सबको शक हो गया कि लगता है ये पहली पत्नी का ही काम है, पहली पत्नी ने ही इस बच्चे को मारा। सभी लोग दोष लगाते हैं, परंतु वो झूठ बोलती है पहली पत्नी कि अरे हम ऐसा काम नहीं किए, हम ऐसा काम तो सपने में भी नहीं सोच सकते, हम कैसे मारेंगे, ये तो मेरी बहन के समान है। दूसरी बार भी जो मामला था शांत हो गया। कुछ समय बाद दूसरी पत्नी के मन में फिर से गर्भ ठहरा। तीसरी बार वो किसी को नहीं बताई कि मेरे घर में बच्चा आ गया है। तीसरी बार वो चुपचाप रह रही थी, परंतु जानते ही हैं कि जब घर में बच्चा आता तो क्या होता, गर्भ का स्वभाव क्या है, धीरे धीरे बड़ा होना। तो उस माँ का गर्भ भी धीरे धीरे बड़ा हो गया। तो जब बड़ा हो गया सबको मालूम चल गया, अरे ये माँ तो गर्भवती बन गई। पहली पत्नी के मन में और गुस्सा जागा, अच्छा इस बार तो तुम गर्भवती भी बनी और किसी को बताई भी नहीं, अच्छा हम करते हैं इसके लिए कार्य। पहली पत्नी ने क्या किया, फिर से खाने के जरिए दवा दे दी। उसको मालूम नहीं था, वो खाना खाई, जहर पेट में गया, परंतु इस बार थोड़ा खतरा ज़्यादा हो गया था। मालूम है क्या, जो बच्चा था वो पेट में बड़ा हो गया था। बड़ा होने के कारण अभी खून नहीं बन सकता बच्चा। वो बच्चा भी मर गया और माँ भी मारांतिक दुख में आ गई, मतलब माँ भी अभी मरने वाली है क्योंकि बच्चा बड़ा था, विष का प्रभाव ज़्यादा था।
तो अभी क्या हुआ, माँ मरने वाली, अभी अंतिम श्वास गिन रही है। कौन? माँ। माँ समझ गई कि ये मेरा बच्चा को कोई और नहीं, यही मारी है। उसका क्रोध पूरा जागा मन में, मन में पूरा वैर जागा कि अरे तुमने मेरा तीनों बच्चों को मार दिया, इसी बार मुझे भी मार दिया। अत्यंत क्रोध जागा, भयानक क्रोध जागा। वो क्रोध से शपथ लेते हुए बोलती है कि तुमने मेरा तीनों बच्चा को मारा है, मारी है, हम जन्मों जन्म में तुमको खा जाएंगे, हम जन्मों जन्म में तुम्हारे बच्चे को खा जाएंगे, हम जीवित नहीं छोड़ेंगे। ऐसे क्रोध करते हुए, गुस्सा करते हुए, मन में अत्यंत भयानक क्रोध जगा करके बदला लेने के मन से वो मर जाती। वर्तमान समय में कितना होता है ना ऐसे, एक दूसरे को बदला लेने के चलते कैसा कैसा क्रोध नहीं करते हैं। वो मर गई, क्रोध मन से मर गई। समय के साथ वो जो पहली पत्नी थी वो भी मर गई। अगले जन्म में पता है क्या हुआ, एक शेर बनता है तो और एक हिरन बनती है। अगले और एक जन्म में एक कुत्ता बनता है तो और एक बिल्ली बनती है। एक जन्म में चूहा बनता है तो और एक बिल्ली बनती है। हर एक जन्मों में एक दूसरे को बच्चे को खाते खाते आ गए। उसी जन्म में वो शपथ लेता है कि हम तुम्हारे बच्चों को खाएंगे, तो अगले जन्म में वो दूसरी वाली शपथ लेती है कि हम तुम्हारे बच्चों को खाएंगे। इस प्रकार क्रोध चलते गया, क्रोध चलते गया, क्रोध चलते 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 भगवान बुद्ध जी के समय भी आ गया। अभी जो पहली पत्नी थी जो गर्भवती नहीं बन पाई थी, वो इसी बार पता है कौन है? राक्षसनी। और जो गर्भवती बनी थी वो माँ बन गई। तो क्रोध आ गया, वो गर्भवती बनी, एक दूस-, एक जन्म जन्म का जो क्रोध था वो आ गया। इसका मालूम है क्या हुआ, वही क्रोध इस जन्म में भी आ गया। इस जन्म में वो गर्भवती बनी, बच्चे को जन्म दी। इसके बाद बच्चे को जन्म देने के कारण, ये क्रोध के कारण वो राक्षस ने आकर खा गई। भगवान बुद्ध जी दोनों को बताएं, क्या बताएं मालूम है? दोनों का वैर के कारण इतने जन्मों जन्म में एक दूसरे का बच्चे को खा गया। अरे अब तो वो वैर समाप्त कर दो, अब तो वो वैर को हटा दो, आखिर कितने जन्मों में एक दूसरे के बच्चों को खाते रहोगी? अगर अभी वैर हटाई नहीं तो अगले जन्मों जन्म में एक दूसरे के बच्चों को खाना पड़ेगा। इसके बाद भगवान बुद्ध एक सुंदर गाथा बताते हैं। नहीं वीरेन वीरानी सम्मन्तीध कुदाचन, अवीरेन च सम्मन्ति एस धम्मो सनंतनो। भगवान बुद्ध जी बताते हैं इसका अर्थ क्या है। नहीं वीरेन वीरानी, वैर से वैर कभी भी समाप्त नहीं होता है। क्रोध से क्रोध कभी भी क्रोध समाप्त नहीं होता है। क्रोध नहीं करने से क्रोध समाप्त हो जाता है। एक उदाहरण ले लीजिए, अगर एक कोई आदमी आकर के हमको गाली दे रहा, अगर हम भी उसको गाली देने जाएंगे तो क्या होगा? वहां पर झगड़ा बढ़ेगा या कम जाएगा? बढ़ेगा ना। तो क्या करना होगा? एक गाली दे रहा है तो दूसरा अगर चुप हो जाता है तो, या उसका मंगल मैत्री करता है तो, गाली नहीं दे रहा है तो क्या होगा? वहां पर झगड़ा समाप्त हो जाता। तो उसी प्रकार है, क्रोध से क्रोध कभी भी क्रोध का समापन नहीं होता है, बैर से बैर कभी भी समापन नहीं होता। भगवान बुद्ध जी बताएं, बैर नहीं करने से, क्रोध नहीं करने से ही क्रोध समाप्त हो जाता है। उदाहरण ले लीजिए और एक, कोई आदमी एक आकर के हमको मारा एक थप्पड़, अगर हम भी उसको एक थप्पड़ जाके मारेंगे तो क्या होगा? लड़ाई बढ़ेगा या कमेगा? बढ़ेगा ही ना। कोई आके, कोई आदमी आकर के मेरा हाथ काट दिया, अगर हम भी उसके हाथ को काटेंगे जाकर के तो गुस्सा बढ़ेगा या कमेगा? गुस्सा बढ़ेगा। तो इसका मतलब एक तरफ से कोई मारने आ रहा है तो दूसरे तरफ से शांत हो जाता है तो मैत्री करता है तो उसका मंगल कामना करता है तो वहां पर क्रोध समाप्त हो जाता है। इसीलिए भगवान बुद्ध जी बताएं, बैर से बैर समाप्त नहीं होता, क्रोध से क्रोध समाप्त नहीं होता है, क्रोध नहीं करने से ही क्रोध समाप्त हो जाता है। तो भगवान बुद्ध जी ये गाथा बताने के बाद दोनों, कौन, जो राक्षसनी और माँ, दोनों को आंखों से आंसू की धारा बहने लगी। दोनों बहुत रोने लगे, फूट फूट कर रोने लगे। क्यों? दोनों का ही गलती है ना पिछले जन्मों का। दोनों फूट फूट कर रोने के बाद भगवान बुद्ध जी बोले माँ को, अरे उसको भी थोड़ा सा बच्चा दे दो। तो माँ उसके हाथों में बच्चे को दे दी। वो बच्चे को लेकर के प्यार से थोड़ा सा दुलारा दुलारी, इसका बच्चे को वापस माँ को दे दी। अभी दोनों का जो क्रोध था क्या हो गया? समाप्त हो गया। जो बैर था वो समाप्त हो गया। मन से क्रोध को हटा दी दोनों। तो देखिए भगवान बुद्ध जी के कारण, भगवान बुद्ध जी धर्म बताने के कारण क्या हुआ, उन लोगों का क्रोध समाप्त हो गया। अगर भगवान बुद्ध जी नहीं होते तो उस जन्म में वो राक्षस ने उस माँ के बच्चे को खा जाती, ये माँ फिर से मन में क्रोध जगाती, क्रोध जगाकर फिर से बदला लेने का भाव बनाती, फिर से अगले जन्म जन्म में एक दूसरे के बच्चों को खाते रहती। तो देखिए ये क्रोध कितना खतरनाक है। तो अभी हम लोगों के साथ नहीं हो सकता है क्या? हम लोगों के साथ भी हो सकता है। हम लोगों के पास भी ऐसे क्रोध क्रोध करने का समय आता है। तो अगर हम लोग भी क्रोध करने जाएंगे तो, गुस्सा करने जाएंगे तो हम लोगों का कल्याण नहीं होने वाला, हम लोगों का अकल्याण ही होने वाला। जैसे उस माँ को हो गया, जैसे उस राक्षसनी को हो गया। इसीलिए भगवान बुद्ध जी बताते हैं, कुद्धो अत्थं न जानाति। क्रोध करने वाला लोग, क्रोध करने वाला लोग कभी भी अर्थ नहीं जानता है। अर्थ यहाँ पर कहेंगे तो क्रोध करने वालों को कभी भी अच्छा ही काम नहीं कर सकता है।
अपने हित सुख के बारे में वो कार्य नहीं कर सकता, कुछ खराब कार्य करता है, या तो हत्या कर देता है या तो मार देता है। इसलिए भगवान बुद्ध जी बताएं, कुद्धो अत्थं न जानाति कुद्धो धम्मं न पश्यति। क्रोध करने वालों को अच्छा बुरा दिखाई नहीं देता। अंधन्नमं तदा होती यंको दोषाति नरं। जो कोई क्रोध के वश में आता है वो अंधा हो जाता है। क्रोध आने के बाद वो अंधा हो जाता है। अंधा होने के बाद कुछ रूप नहीं दिखाई देना जैसा, उसी क्रोधी व्यक्ति को अच्छा बुरा दिखाई नहीं देता है। वो कोई भी गलत कार्य कर देता है, कोई भी पाप कर देता है। इसीलिए क्रोध इतना ही खतरनाक है। इसीलिए हम लोग कोशिश करना चाहिए इस क्रोध को धीरे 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 मिटाने के लिए। एक बार में नहीं मिटेगा, धीरे धीरे ये क्रोध मिट जाता है। इतना ही ये क्रोध खतरनाक है। इस क्रोध को मिटाने के लिए क्या करना होगा? भगवान बुद्ध जी सुंदर एक बात बताए हैं, दूसरों को मंगल मैत्री करने के लिए, दूसरों के बारे में मंगल मैत्री कामना करेंगे तो, दूसरों का भला ही चाहेंगे तो धीरे धीरे क्या होगा, क्रोध कम जाएगा। इसीलिए ये क्रोध के बारे में हम लोग आज सीखे हैं। ये क्रोध इतना ही खतरनाक है, तो हम लोग कोशिश करना चाहिए इस कहानी के जरिए, इस घटना के जरिए हम लोग क्रोध को धीरे धीरे कम करने के लिए। नहीं तो अगर हम लोग भी क्रोध करने जाएंगे तो, वैर करने जाएंगे तो हम लोगों को भी उस राक्षसनी और उस माँ के जैसा ही हो जाएगा। हम लोगों को भी फिर एक दूसरे के बच्चों को खाना पड़ेगा। कभी-कभी हम लोगों को भी ऐसा दुख सहन करना पड़ेगा। हम लोग नहीं जानते नहीं संसार के बारे में। ये क्रोध इतना खतरनाक है। इसीलिए हम लोग कोशिश करेंगे इस घटना को, इस घटना को अपने जीवन में उतार करके क्रोध को ना करने के लिए, दूसरों को मंगल मैत्री करने के लिए। इस, इसलिए हमको, आपको, सभी लोगों को क्रोध ना करके सभी लोगों पर मंगल मैत्री करते हुए जीवन बिताने का भाग्य मिले। आप सबका कल्याण हो, आप सबका मंगल हो, आप सभी लोग सुखी से जीवन बिताएं, यही मेरी कामना है। नमो बुद्धाय।